कि हैं किल हमने चुनबकत्व मापी के अंतरगत दोलन्ग चुमबकत्व मापी की विश्ड grilled कि वीश्डर से अध्यंड किया ठीक है और उसमें हमने देखा कि दोलन्ग चुमबकत्व मापी किस प्रकार का उपकरन होता है और वो किस प्रकार से कारी करता है, उसके सिध्धान क्या है, उसके सुत्र क्या है उसके लिए हमने कल आवर्थ काल टी का मान के लिए हमने सुत्री की स्थापना की थी आज हम दोलन चुम्बकतु मापी की सहयता से क्या करेंगे दो चुम्बकों के चुम्बकी आगुनों की तुन्ना पहला प्रिथक विधी और दूसरा योगांतर विधी ठीक है पहला प्रिथाक विधी और दूसरा रुगांतर विधी तो दोलन चुम्बकतु मापी की सहाइता से दो चुम्बकों के चुम्बकी आघूं की तुलना इसकी जो तुलना है हम दो विधियों से कर सकते हैं ठीक है पहला होता है प्रिथत विधी और दूसरा जो होता है योगांतर विधी ठीक है कौन से विधि ? पृृषक पृ्षक नम सीफष्ट है कि चूम்बग जो लेंगे हम उसको पृृषक पृ॥क दो तुम्बग ले रहें उसमें से क्या क्या कराएंगे डोलन कराएंगे ठीक है और उसका दोलनकाल निकाल है दोलनकाल निकल जाएगा तो दो हम क्या योगांतर विधी मतलब हम क्या करेंगे दो चुम्बक जो लंगे उसको योग करके ठीक है तो इस तरीके से पहले हम प्रिथक विधी के बारे में अध्यन करते हैं सबसे पहला विधी है प्रिथक विधी से दो चुम्बकों की चुम्बक की आगुलों की तुलना करना अभी हमने जैसे देखा कि प्रिथाक विधी मतलब दो चुम्बक जो लेते हैं उसमें प्रिथाक प्रिथाक रूप से हम दोलन चुम्बक का तुमापी में चुम्बक को रखते हैं और दोलन कराते हैं ठीक है जब दोलन काल हमको या आवर्द काल यात हो जाता है तो उससे हम क दिखे दे रहा है यह क्या है दो चुम्बक है है ना अब इसमें से हम क्या करेंगे एक चुम्बक को क्या करेंगे पहली बार हम इसमें विच्छ चुम्बक दोलन चुम्बक कतमा पी उसमें रखेंगे ठीक है और दूसरी बार दूसरे चुम्बक को तो सबसे पहले प्रयोग म इस तरीके से रख देए ये इस प्रकार ठीक कुछ दिर बाद ये चुंबक क्या हो जाएगा इस तीर अवस्था में आजाएगा, कुछ दिर बाद ये चुंबक इस तीर अवस्था में आजाएगा जब ये चुंबक इस तीर अवस्था में आजाता है तब हम यहाँ पे एक दूसरा चुंबक लेकर क्या करेंगे इस पर विझ्छे पुपन करेंगे ठीक है और इसको हटा लेंगे ठीक तो इस तरीके से क्या हुआ इस पहले चुम्बक में जो है वो दोलन करने लगेगा जिसको हम इस खिडखी की सहता से देखकर उसको एक निश्चित दोलन जैसे 20 दोलनों का हम क्या गयाद कर लेंगे समय याद कर लेंगे विदाम घड़ी की सहता से ठीक है इसी प्रकार जैसे कि हमने पहले चुम्बक को रखा अब पहले चुम्बक को हम निकाल लेंगे और यह जो दूसरा चुम्बक है ठीक है इस दूसरी चुम्बक को यहाँ पर रखेंगे ठीक है और उसके नज़री के अन्य चुम्बक लाएंगे और इसका जो है क्या गयाद कर लेंगे दोलनकाल गयाद कर लेंगे तो इस प्रकार हम इस प्रयोग को करेंगे तो प्रिथक विजी में क्या करते हैं बारी-बारी से हम चुम्बकों को लेकर उनका दोलनकाल निकालते हैं तो पहला जो चुम्बक है पहला जड़तो आगुल आईवन है ठीक है और इसे 36 तिवरता ह में रखकर रखकर दोलन कराने पर दोलन आवर्त काल कितना प्राक्थ होता है ती 1 प्राक्θ होता है तो शुत्र से T सुत्र आपको मालूम है क्या होता है जोकि शुत्र होता है T is equal to t is equal to 2 pi root of i upon m h ठीक है यह होता है तो इस सूत्र को हम क्या करें पहले चुम्बक के लिए रख दे तो पहले चुम्बक के लिए क्या हो जाएगा t1 equal to 2 pi root of i के जगह में i1 good और m के जगह में m1 into h ठीक है यह मान्मी कर जाएगा ठीक है अब हम क्या करते हैं इस root को हटाने के लिए दोरों पक्चों में क्या ले लेते हैं वर्ग लेते हैं वर्ग लेंगे तो क्या हो जाएगा यह t1 का square हो जाएगा घात हो जाएगा और यह इसका भी वर्ग हो जाएगा 2 का वर्ग है 4 pi का क्या हो जाएगा पाई का वर्ग है और ये जो वर्ग मुल होता है वो हड़ जाता है है ना कितना मिल जाएगा आई वन अप्वान M1H ठीक है M1H ये क्या हो गया इस प्रकार से अब M1H को हम क्या करें इधा ले जाएं क्योंकि हमको आगोण ये जो आगोण है उसकी तुल्ला करना है इसलिए हम क्या करें M1 को इस टाइड ले जाएं ठीक तो क्या होगा M1H is equal to 4Pi का square into I1 और T1 का square ठीक इस तरीके से हमको पहला समीकरन मिलेगा ठीक है ये पहला समीकरन मिल गया इसी तरीके से हम दूसरा चुमबक लेती है दूसरा चुमबक ठीक इस दूसरे चुमबक का चुमबक की आगोण कितना है मान लेते हैं चुमबक की आगोण M2 है ठीक है जड़त तो आगोण जड़त तो आगोण है आई टू, इसको 36 टीवरता, 36 टीवरता h में रखा गया है, 36 टीवरता h में क्या किया गया है, इसको रखा गया है 36 ती उरता, ह में रखा गया है, ठीक, इससे दोलन काल कितना मिलता है, या आवर काल, या इसे लिख लिएते हैं दोलन काल, है ना, दोलन काल, दोलन काल मिलता है हमको T2, तो T2 बराबर क्या हो जाएगा, T2 बराबर, पुना हम क्या करते हैं, इस स्वमी करन का उप्योग करते हैं, T के स्थान पे हो जाएगा, T2 बराबर, 2 पाई, रूट अफ, आई के जगह हम क्या हो जाएगा, I2, और M के जगह में, M2 और H तो H ही रहेगा, ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा, I2 अपॉन N2 इन् ठीक है न, तो यह हम कुमाण मिल गया, अब दोनों पक्षों में क्वना हम क्या करें, वर्ग ले, वर्ग लेने पर, वर्ग लेने पर क्या हो जाएगा, T2 का वर्ग, बराबर, 2 का कितना हो गया, 4 और Pi का, पाई की घाठ 2, और यह जो है, वर्ग लेने से वर्ग मुल हट जा अच्छा, इसको थोड़ा और हल करें, है ना, और उसके बाद हम समीकरन दो पराप्त कर लेते हैं, ठीक है, तो T2, अब यहाँ पर M2H को इधर ले आएं, और T2 को उधर ले जाएं, तो M2H कहाँ पर आजाएगा, उपर आजाएगा M2H, उधर क्या क्या बचेगा, 4π का स्क्वाइर बचेगा, और I बचेगा, I2 बचेगा, है ना, और बटा T2 का स्क्वाइर, उसका वर्ग जो है, नीचे चला जाएगा, इस तरीके से हमने समीकरन एक और समीकरन दो पराप्त क किया, ठीक, अब क्या करें, समीकरन एक भावित दो करने पर, ठीक है, समीकरन एक से समीकरन दो को भाग कर दे, तो पहला साइड एक पक्ष, एक पक्ष से भाग जाता है, और दूसरा पक्ष, दूसरे पक्ष से, तो हमारा पहले पक्ष में क्या है, M1H, तो M1H बटा, इसके के इस साइड में क्या है m2 h बराबर हो जाएगा 4 pi 4 pi का square i1 upon t1 का square पूरे का बटा क्या हो जाएगा 4 pi का square i2 upon t2 का square ठीक है अब इसको हम देखें हल करें तो आपको दिखाई दे रहा है h h उपर नीचे क्या हो जाएगा कट जाएगा इसको हम थोड़ा सा और हल करें 4 pi का square i1 upon t1 का square ठीक हमको मालूम है कि जब ये गुड़ा में जाएगा तो ये रासी पलट जाता है ठीक तो कितना हो जाएगा t2 का square upon 4 pi का square है ना और ये i2 ठीक इस प्रकार से मिलेगा है ना तो यहाँ से क्या-क्या दिखाई दे रहा है 4 pi का square 4 pi के square से कट जाएगा ठीक बचा कितना मान ये मान को हम आगे लिखते है ठीक तो एक साइड में हमारा कितना-कितना मान बचा है एक पक्ष में हमारा मान बचा m1 upon m2 है ना इस पक्ष में क्या-क्या बचा ये i1 और नीचे में t1 का square i1 है ना अच्छा एक काम कर सकती ही ये i1 के नीचे में i2 लिख दे ठीक है और t2 का square बटा यहाँ पे क्या लिख दे t1 का square पलाट की लिख दे ऐसे ठीक तो यहाँ पे हो गया m1 upon m2 equal to i1 upon i2 equal into t2 का square upon t1 का square इस तरीके से यदि हमको i1 i2 t2 t1 कमान गया थो तो हम m1 upon m2 कमान याद कर सकते हैं ठीक है लेकिन यदि हमारा जो i1 i2 बराबर हो जाए तो उसी सिती में क्या होगा ठीक है i1 i2 के बराबर हो जाए और यह जो है एक i मान प्राप्त को है ठीक है है ना यहाँ पे i1 i2 के बराबर i हो जाए तो हमको क्या मान मिलेगा इस समीकरन को हम तीन लिख लेते हैं m1 upon m2 equal to यह i बटा i हो जाएगा और t2 का वर्ग बटा t1 का वर्ग यहने i i कट गया i i कट गया तो m1 upon m2 बराबर हो जाएगा t2 बटा t1 की घाट 2 ठीक है यह हमारा चौथ हमान मिल दिया लेकिन उसके लिए क्या जरूरी है कि i1 i2 जो है बराबर हो और यह कब बराबर हो सकते हैं जब जो दंड चुमबक हम लें उनकी लंबाई चौडाई और उनका जो भार है वो बराबर होगा तो i1 i2 के बराबर हो जाएगा जैसे यह चुमबक है यह चुमबक और जो हमारा दोलंग चुमबक का तुम आपी में रखा चुमबक है वो दोनों साइज में कैसे हैं है तो इनका जड़त्वाग हो कैसा हो जाएगा बराबर हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं m1 upon m2 t2 और t1 कमान निकाल कर सकते हैं ठीक अब इनका मान कैसे ज्याद कर सकते हैं इनके लिए प्रिक्षंट शाननी तो सबसे पहले हमको i1 i2 कमान निकालना प ठीक है और क्या कराया दोलन कराया ठीक है तो वो जो दोलन हमने कराया है उसको क्या करना पड़ेगा हमको निश्चित दोलन जैसे की हमको 20 जो है उसमें दोलन कराना है तो पहले चुंबक का 20 दोलन करवाएंगे और दूसरा चुंबक का भी 20 दोलन और उसको हमको क्या करना ह उसमें हमको कितना टाइम लगता हैं उसके जो समय है उसको विराम घडी की साहता से समय को नोट करना क्योंकि उसकी हमको आउस करता है यहाँ पर सुत्र में रखने के लिए ठीक है तो हम उस समय या आवर्त काल को हम नोट कर लें दूरान का, तो हमारा चुंबकी आगुण निकल जाएगा, चुंबकी आगुणों की तुलना हो जाएगा, ठीक है? प्रिक्षन शान्नी सबसे पहले तो हम दो चुम्बक लेंगे ठीक है किता चुम्बक दो चुम्बक जैसे के हमने अभी देखा प्रयोग करके प्रथम चुम्बक ब्यूती चुम्बक यहां पर हम पहले वाले चार्ट में जड़तो आगुन का मान गयाद करेंगे किसका मान गय बेमान होता है, उसको भी हम क्या करेंगे, माप लेंगे, ठीक, उसके बाद हम सुतर में रख देंगे, जड़तो आगनू बरावर क्या होता है, इसमें रख करके हम क्या करेंगे, प्रथम चुम्बक का आईवन कमान गयाद कर लेंगे, फिर वैसे दूसरे चुम्बक का क्या निकाल लेंगे, आईवन कमान गयाद कर लेंगे, ठीक, है ना, उसके बाद जो दूसरा है, हमारा जड़तो आगनू निकाल लिए, अब हमको क्या निकालना है आवर्थकाल आवर्थकाल के लिए क्या करेंगे इसके लिए हम विराम घड़ी का प्रियोग करते हैं और उसका अलपत मांग भी हमको मालूम होना चाहिए ठीक अब चुम्बक पहला दूसरा ठीक है पहले चुम्बक को हम 20 दूलन कराते हैं कितना दूलन कराएंग समय लगता है तो पहला पार्ट लेंगे दूसरा ठीक अगर बचले यह तो की प्रकार से आपकरेंगे यहाँ पर भी ठीक है और यहाँ पर T2 कमान निकाल लेंगे ठीक और T1 और T2 कमान जहाँ निकल गया तो समीकरंट 3 की साहता से हम क्या कर सकते हैं यहाँ यहाँ आपको क्या समान बराबर है तो उसका जड़त आगहने बराबर हो जाएकर तो हम इसकी साहता से क्या कर सकते हैं अब इसके बाद जो हम क्या करें दूसरा जो विधी है उसको देखते हैं दूसरा विधी जो मैंने आपको बताया है वो कौन सी विधी है हाँ योगांतर विधी ठीक है गुड़ तो जो दूसरा विधी योगांतर विधी है इसके लिए दूति योगांतर विधी से दो चुम्बकों की चुम्बक की आगुनों की तुल्ला करना सबसे पहले जैसे हमने देखा ठीक है कि हम प्रिथक विधी में एक एक चुम्बक लिए थे अभी हम क्या करेंगे दोनों चुम ये दो चुम्बक है, है ना, ये जो है आपका दो चुम्बक है, ठीक, अब बांधने के दो तरीके हैं, बांधने के इनको दो तरीके हैं, एक तरीका ये होगा कि इनका दोनों समान धुरू क्या हो, एक तरफ हो, दिखे दे रहा है आपको, समान धुरू कहा है, एक तरफ है, N और N ठीक है ना इधर S और S ठीक है इस तरीके से इनको क्या कर देंगे ऐसे बांध देंगे और बांधने के बाद जो दोलन चुम्बक तमापी है उसमें पहरी क्या करेंगे इसको रखेंगे ठीक है और बाहर से एक चुम्बक लाकर उसको दोलन करवाएंगे और उस दोलनकाल को हम लोट कर लेंगे, ठीक दूसरी स्थिति क्या हो सकता है दूसरी स्थिति ये हो सकता है कि ये जो है इसको पलट दें और एन और एस बेसं पहला चुम्बग subduella को थे यो जज़द थो दिख लेते हैं कितना iPhone ठीक है और 36 तरियत तक तो ऐची रहेगा ठीक है आवरत काल पहला चुम्बक का क्या लिखे ले? चुम्बक की आगुन M1, जड़त आगुन I1 वह उसी प्रकार दूसरा चुम्बक का चुम्बक की आगुन क्या लिखे? ले ले मान M2 और जड़त आगुन क्या ले ले? I2 ठीक है? इस प्रकार से ले लेते हैं और इनको लेने के उपरान अभी जैसे हमने बताया कि पहली स्थिती हम क्या करेंगे? एक जो दुरू है उनको एक साथ रखेंगे ऐसा ठीक है? है ना? यहने इसका चित्र कैसे बन जाएगा? यह N S और इस प्रकार से दिखा दे यह N S ठीक है? इनको हम क्या करते हैं? इस प्रकार से ऐसे बांग देते हैं उनको क्या करते हैं? बांग देते हैं लपेड देते हैं ठीक है? तो यहाँ पर देखें ए दुरू कैसे हैं? समान दिसा में हैं ठीक है? तो इसके लिए जो सयु स्यूक्त चुम्बकी आगन क्मान करिंग इस कमान जोड़ेंगे तो एक समान दोनों को यह सदीस रासी है एम वन एम्टो कैसी रासी सदीस रासी है यहाँ पे समान धुरु लेने से एम वन प्लस क्या हो जाता है M2, ठीक है, और उसके बाद, सयुक्त चुम्बकी, सयुक्त जड़त्व आगुन, सयुक्त जड़त्व आगुन कमान क्या हो जाएगा, हाँ, very good, I1 प्लस I2, ठीक है, यह में जाएगा, सयुक्त चुम्बकी आगुन, M1 प्लस M2, और सयुक्त जड़त्व आगुन में जाएगा I1 प्लस I2 ठीक है अब इसके बाद जो है इन दोनों को लपेट कर हमको क्या करना है दोलन चुम्बकत मापी में रखकर उसका दोलन काल की गड़ना करना है तो पहली अवस्का में हम क्या करते हैं चुम्बक को इस प्रकार लपेट कर दोलन चुम्बकत मापी में रखते हैं ठीक है तो उसका स्युक्त चुम्बकत की आगों हमको M1 प्लस M2 और स्युक्त जड़त वागों I1 प्लस I2 मिलता है ठीक है और जब इसको रख कर हम कहा पर रख देते हैं दोलन चुम्बकत मापी में रख देते हैं और दोलन कराते हैं तो उस समय हमें दोलन काल यदी T1 प्राप्त हो ठीक है इस अवस्था में रख कर दोलन कराने पर दोलन काल यदी T1 प्राप्त हो ठीक है सुत्र में रख के लिए लिख सकते हैं चुक्छे हमारे पास सुत्र मालूम है T is equal to क्या होता है तू पाई root of I upon MH ये सुत्र है है ना तो हम क्या कर लेंगे इस अवस्था में रख कर जो है जब दोलन कराते हैं तो T1 प्राप्त होता है उसमान को हम लिख लेंगे कैसे लिखेंगे ये हो जाएगा T1 त के जगह में T1 और सुत्र में जो टू पाई आता है वो टू पाई ठीक है root of root of क्या होता है I I के जगह में क्या हो जाएगा हाँ बताइए good I1 प्लस I2 और बटा M के जगह में हाँ M1 प्लस M2 है ना और क्या हो जाएगा H 26 तीव रता ठीक है 36 तीव रता H तो ये इस प्रकार से मान हमको मिलेगा अब हम क्या करते हैं बिल्कुल सहीं वर्ग लेते हैं ठीक है कि वर्ग ले लेंगे तो T1 का वर्ग बराबर इधर दो का वर्ग कितना चार पाई का पाई घात दो और इनका जो वर्व मूल होता है वो हड़ जाता है कितना मिल जाएगा I1 प्लस I2 अपॉन M1 प्लस M2 ठीक है और साथ ही साथ ये इन्टू H ठीक अब एक काम कर सकते हैं हम कि इसको जो है इस O ले जाए चुम्ब की आद उन्हों के दूलना करना है तो M1 M2 है ना इस मान को इधर ले जाता है तो क्या मिलेगा M1 प्लस M2 इन्टू H है ना H जो है को उधर छोड़ देते हैं ठीक है M1 प्लस M2 इक्वल टू क्या हो जाएगा यह मान हमारा हो जाएगा 4 Pi का Square है ना और H को भी इधर ले आते हैं ठीक है इन्टू H is equal to 4 Pi का Square इन्टू I1 प्लस I2 है ना और यह हो जाएगा T1 का Square ठीक यह जो है अपना पहला मान प्राप्थ होगा ठीक यह पहला समीकरन ठीक है क्या करें अब इसको जो है जो हम दो चुंबक ले रहे हैं इसको विप्रित इस प्रकार से हम जोड़े कि एक जो धुरू हो ठीक है यह धुरू एक और N हो और दूसरी और मतलब उपर में उसके जस्ट उपर में क्या हो S हो विप्रित दुरू को इस प्रकार से जोड़ दे N, S, N, S ठीक है तो इसका चित्र कैसे बन जाएगा दूसरी स्थिति में दूसरी स्थिति दूसरी स्थिति में क्या करें जो चुम्बख हम ले रहे हैं उनको इस प्रकार से जोड़ दे कि एक धुरू N है तो दूसरी स्थिति एक तरफ क्या हो S हो ठीक है तो इस स्थिति में हम इसके स्थित्ध जो है चुम्बख की आगूर निकलेंगे तो स्यूक्त चुम्बकी आग्वन, अब आपको मालू है चुम्बकी आग्वन, एक सदीस रासी है ठीक है, इसलिए जब हम विपरित करम में इनको जोडते हैं, तो वो M1 माइनस क्या हो जाता है? M2 ठीक है M1-M2 विपरित धुरुओं को ऐसा जोडते हैं एक साथ इधर तो क्या हो जाएगा M1-M2 और आपका सयुक्त जड़त आघ़ू जड़त आघ़ू सयुक्त जड़त आघ़ू कितना हो जाएगा यह हो जाएगा आपका i1 प्लस i2 अब यह i1 प्लस में क्यों हुआ क्योंकि जड़त्व आगुम होता है वो अधीस रास्ती होता है ठीक है है ना तो इसलिए इसका क्या हो जाएगा i1 प्लस i2 कि इसके लिए दोलन काल जब दूसरी स्थिति के लिए निकालते हैं तो दूसरी स्थिति में दोलन काल यदि टीटू मिले है ना दोलन काल टीटू फ्राप हो तो क्या हो जाएगा इसका मान बैल्यू रखेंगे तो टीटू का टीटू is equal to सुत्र में ही रखेंगे टीटू is equal to क्या हो जाएगा टूपाई है ना रूट आफ इस बैल्यू को रख देंगे I1 प्लस I2 और नीचे में हो जाएगा M1 माइनस M2 इंटू H ठीक है दोनों पक्षों में वर्ग लेले कितना हो जाएगा T2 की घाद 2 ये 2 का 4 पाई की घाद 2 और यहां से वर्ग मूल हट जाएगा ये मिलेगा I1 प्लस I2 बटा M1 माइनस M2 M1 माइनस M2 इंटू H ठीक है अब M1 माइनस M2 इंटू H को कहा ले जाए इस O ले जाए तो M1 माइनस M2 इंटू H is equal to क्या हो जाएगा is equal to ये 4 पाई का square अपने जगा में है ना I1 प्लस I2 अपने जगा में और नीचे उतर जाएगा T2 का square यानि T2 की हाद 2 ठीक है इस तरीके से हमको क्या मिलेगा समीकरन नमबर 2 ठीक अब समीकरन एक को समीकरन दो से क्या कर दे भाग कर दे ठीक है समीकरन एक भागित समीकरन दो करे तो क्या प्राप्थ होगा समीकरन एक भागित दो करने पर समीकरन एक क्या है समीकरन एक यह है M1 प्लस M2 इन्टू H इस साइड को इस साइड से भाग दे M1 माइनस M2 इन्टू H से ठीक है तो यह हो जाएगा M1 माइनस M2 इन्टू H इक्वल टू इस साइड में क्या क्या मिलेगा 4π का स्क्वाइर है ना I1 प्लस I2 अपॉन T1 का स्क्वाइर अपॉन यहाँ पर हो जाएगा 4π का स्क्वाइर I1 I2 प्लस I2 अपॉन T2 का स्क्वाइर ठीक है यह जो है इस प्रकार से मिलेगा अब इनको भाग देते हैं भाग कैसे मिलेगा आपको इस पस्ट है यह H बराबर है H कट जाएगा ठीक तो मिलेगा हमको M1 प्लस M2 अपॉन M1 माइनस M2 M1 माइनस M2 ठीक है बराबर 4π की घाद 2 और I1 धन I2 बटा T1 की घाद 2 ठीक है यह नीचे वाली रासी क्या हो जाती है पलट जाती है पलट कर क्या हो जाएगा T2 की घाद 2 उपर चला गया और यह जो है 4π की घाद 2 है ना और I1 धन I2 यह कहां जाएगा नीचे आ जाएगा ठीक अब यहाँ पर आप देखेंगे तो क्या-क्या मिल रहा है आपको क्या-क्या कट जाएगा सहीं बिल्कुल सहीं 4π की स्क्वार 4 पी की स्क्वार कट जाएगा और कुछ दीख रहा है बिल्कुल सहीं I1 प्लस I2 है ना यह भी क्या हो जाएगा कर जाएगा तो हमको मान कितना मिलेगा T2 का स्क्वार अपॉन T1 का स्क्वार ठीक है तो ये हो गया M1 प्लस M2 अपॉन M1 माइनस M2 का जो मान होता है ये हमको मिलता है ठीक है ये समीकरन हो गया आपना तीन ठीक है अब इस समीकरन जो तीन मिला है यहां पर हम योगांतरा नुपात नियम लगा सकते हैं चुकि हमारे जो ये विधी है वह क्या है योगांतरा योगांतरा आपने दस्मी में पढ़ा है कि योगांतरा मतलब होता है एक बार योग और एक बार अंतर एक बार अंसे य कि हर जो है एक बार क्या हो जाएगा, घट जाएगा, ठीक है, इस तरप वही प्रक्रिया होगा, तो इधर भी हम वही प्रक्रिया अपनाएंगे, ठीक, तो योगांटरन उपात् तो यहाँ पर योगांतरा नुपात नियम लगाने से योगांतरा नुपात नियम से नियम से क्या हो जाएगा अंस में क्या है M1 प्लस M2 है ठीक है इस अंस में एक बार हर क्या हो जाता है जूड़ जाता है उपर में ठीक जूड़ जाएगा तो क्या हो जाएगा यह प्लस M1 माइनस M2 यह जूड़ गया और नीचे में अंस से M1 प्लस M2 जो अंस है उससे क्या हो जाएगा हर जो होता है वो घड़ जाता है M1-M2 एक बार अंस में हर जुड़ जाता है और एक बार अंस में हर घड़ जाता है वैसी इधर भी हो जाएगा अंस है T2 की घड़ 2 इसमें हर T1 की घड़ 2 जो है एक बार जुड़ जाएगा और T2 की घड़ 2 में एक बार T1 की घड़ 2 जो है घर जाएगा ठीक अब इसको हल करिए हल करेंगे तो आप देख रहे हैं M1 प्लस M1 कितना हो जाएगा बिल्कुल सहीं 2 M1 है ना और प्लस M2 माइनस M2, क्या हो जाएगा, कट जाएगा, सुनने को जाएगा, नीचे में इसको हल करिए, M1 प्लस M2 इसको खोल दीजिए, रिन चिन को अंदर ले जाएगे, तो रिन गुडित धन, रिन M1, रिन गुडित धन, धन M2, ठीक है, बराबर T2 की घाद, दो धन, T1 की घा दो बटा T2 की घाद, दो रिन, T1 की घाद दो, अब इसको हल कर दीजिए, ठीक है, ये M1 धन का है, ये रिन का, कट जाएगा, ठीक, धन M2, धन M2, ठीक है, तो 2M1 बटा क्या हो जाएगा, दो M2, बराबर T2 की घाद दो, धन T1 की घाद, दो बटा T2 की घाथ दो रिन T1 की घाथ दो ठीके यहाँ से 2, 2 cancel हो गया तो कुल मिलाकर हमको क्या मानप्राप्थ हुआ Very good, क्या मानप्राप्थ हुआ M1 upon M2 equal to T1 T2 का square plus T1 का square है ना minus T2 का square minus T1 का square तो इस मानप्राप्थ हम एक बार पुन्हा लिख ले M1 upon M2 equal to T2 का square plus T1 का square upon T2 का square minus T1 का square यह होगे हमारा चौंथा समिकरण और इस समिकरण से हम जो है क्या कर सकते है고 T2 or T1 का मान ज्याद करके M1 upon M2 का गर्णा कर सकते है ठीक है तो इसके लिए प्रेक्छन साणी कैसे तैयार करेंगे इसके लिए जो प्रेक्छन साणी है उसको हम इस प्रकार से तैयार करेंगे ठीक है यह योगांतर विधी से दोलन चुम्बकत मापी की सहता से चुम्बकी आगुलोग भी क्या करना तुलना करना यहाँ पे हम विरामघडी का अलपतमांग जो हम विरामघडी समय नूट करने के लिए लेंगे उसका अलपतमांग लिक लेंगे जितना आपको प्रियोग करना है उनका करमांग ठीक है सजाती धुरों को एक तरफ होने पर सजाती धुरों का एक तरफ होने पर ठीक है यहाँ पे हम 15 दोलन 20 दोलन भी लगा सकते हैं ठीक है तो 15 दोलन में जो है दोलन करता है जब ठीक है सजाती धुरों को एक तरफ रखने के बाद 15 जो दोलन करता है उसक जाएगा ठीक इसी तरीके से विजाती दुरू को एक तरफ होने पर ठीक है विजाती दुरू को एक तरफ रख लिए अब यहाँ पे 15 दोलन में जो लगा समय है उसको हम पाठ्यांक एक लेख लिए पाठ्यांक दूसरा प्रयोग दर जो है अपन करेंगे ठीक इसका मध्यमान निकाल लेंगे और उससे हम जो है T2 का मान निकाल लेंगे ठीक तो इस तरीके से हमने T1 और T2 का मान निकाल लिया और जब T1 और T2 निकल जाता है तो हम इस उत्र में M1 अपन M2 is equal to T2 का स्कार प्रस T1 का स्कार अपन T2 का स्कार मानस T1 का स्कार में रख कर M1 अपन M2 का मान ग्याद करते हैं ठीक तो यह हो जाएगा योग अंतर लिधी से इसकी सुत्री की स्थापना और चुम्ब की आधिनों की तुलना अब हम एक छोटा सा सवाल हल करते हैं ठीक है जो हमने पिछले दिनों में जो पढ़ा है उसको हम इस्मरंड करें याद करें हम यह कितना याद है ठीक है तो हम एक सवाल हल करते हैं उदहरन एक दंड चुम्बक को गौस की तेन एक इस्थती में तीस सेंटिमीटर की दूरी पर रखने पर बिछे एक दंड चुम्बक को गौस की तेन एस्थती में तीस सेंटिमीटर की दूरी पर रखने पर बिछे कितना देता है तीस अंस देता है ठीक है इसी दूरी पर दूसरा चुम्बक को रखने पर विछेप साटन्स देता है तो उनके चुम्बक की आगुनों की तुलना करें तुलना करें ठीक है उनके चुम्बक की आगुनों की तुलना करें तो हमने जो है क्या किया है इसको पढ़ा है ठीक है इसमें क्या बूलता है एक दूलता है एक दो फोक की कौनके सिस्थी में टेन इस्थिती में कौन spec में रखना है टेनए स्थिती यहनि हमने यहुंद सुट्र लिए इस प्रकार से ऊतना है उस दिल देख था सवाल है इसकी सुत्रा अल्आес तो यहां पर हम दन्चुम्बक को इस प्रकार से रखते हैं जब इसको रखते हैं तो इसमें विच्छेप कितने इंस का देर है ती संस एक दन्चुम्बक को रखने पर फिर इस दन्चुम्बक को हटा लिए यहां पर क्या करेंगे दूसरा दन्चुम्बक रख लेते हैं यहा तो हमारा जो सुत्र है, वो क्या कहता है गरणा करने का, अब बताइए, हाँ, M1 है ना, हल, सबसे पहले, क्या हो जाएगा, सुत्र जो है, वो होता है हमारे पास, M1 upon M2 equal to होता है, 10 theta 1 upon 10 theta 2, ठीक, याद है, हाँ, M1 upon M2 is equal to 10 theta 1 upon 10 theta 2, तो हमने देखा कि पहला विच्छेप कितना दे रहे, 30, और दूसरा कितना है, 30, यहाँ पर हमको क्या क्या मानने का प्राप्ख है, theta 1 बराबर 30, पहले चुम्बक का, पहला चुम्बक में, theta 1 जो है 30 और दूसरा जो चुम्बक है, दूसरा चुम्बक के लिए, theta 2 equal to क्या हो जा इसमें मान पूट कर दे, ठीक, तो मान पूट करने इस क्या मिल जाएगा, m1 upon m2 बराबर 10 theta 1, 10 theta 1 का मान कितना, 30, और theta 2 का, very good, कितना, 10, 60, ठीक है, इस तरीके से मान रखने पार, अब 10 30 का मान क्या होता है, हाँ कितना होता है, एक बटा, root 3, है ना, एक बटा वर्गमुल 3, तो इसमें मान पूट कर देते हैं, एक बटा वर्गमुल 3, किसका मान होता है, 10 30 का, ठीक है, और बटा, 10 60 का, कितना होता है, हाँ, very good, कितना होता है, वर्गमुल 3, ठीक, तो यहाँ पे इस value को पूट कर देते है, है ना, भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, एक बटा वर्गमुल 3, यह पूरा एक है, है ना, अब यहाँ पर देखे, इसका हर है क्या, नहीं है, तो नहीं है, तो इसमें हर क्या लगाते हैं, एक, ठीक, और इसको पलट कर बुड़ा कर देंगे, बुड़ा कर देंगे, तो एक कहा चाहेगा, तो M1 upon M2, M1 upon M2 का जुमान मिल दिया हमको, एक बटा 3, ठीक है, तो M1 अनुपात M2 हमको मिला एक अनुपात 3, ठीक, इस तरीके से हम क्या करते हैं, दो चुम्बको की चुम्बकी आगुनों की, इस सवाल में गड़ना कर लेते हैं, उनकी अनुपात की, ठीक है, तो इस प् दो चुम्बको की चुम्बकी आगुनों की तुलना करना, और युगांतर विधी भी देखा, और उसके साथ साथ, जो हमने पिछला जो पढ़ा था, है न, उसके उस पर अधारित एक सवाल भी देखा, अब जो है, इससे आगे हम कल अध्यन करेंगे, धन्यवाद